हाथरस कांड की पीड़िता के घर के पास हुई सभा, आरोपियों के लिए न्याय की उठी मांग। नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं Sach News नेटवर्क। मैं वेदांत व्यास आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। हाथरस के जिस गांव में 20 साल की दलित युवती के साथ गैंग रेप और हत्या की वारदात हुई है, वहां पर रविवार को एक बैठक आयोजित की गई। तथाकथित ऊंची जातियों के लोगों ने हाथरस कांड में गिरफ्तार आरोपियों के समर्थन में आज एक बैठक की। इस दौरान एक आरोपी का परिवार भी सभा में शामिल हुआ। हाथरस में दलित युवती के गैंग रेप और हत्या को लेकर पूरे देश में रोष है। इस मामले में जो भी दोषी हो उन्हें सख्त से सख्त सजा दी जाने की मांग उठ रही है। बीजेपी नेता राजवीर सिंह पहलवान के घर ये बैठक हुई। उन्होंने कहा कि वह ये बैठक में पूरी क्षमता के साथ शामिल होंगे। जानकारी के मुताबिक बीजेपी नेता के घर चल रही बैठक खत्म हो गई है। बीजेपी नेता का कहना है कि एक स्वागत समारोह था। सीबीआई जांच की स्वागत करने के लिए वहां लोग आए हैं, किसी को बुलाया नहीं गया था। आरोपी लवकुश की मां भी यहां आई थी। सुबह सीडीओ ने समझाने की कोशिश की थी, लेकिन उसके बावजूद मीटिंग की गई। बता दें कि दलित युवती की इलाज के दौरान दिल्ली के एक अस्पताल में उनतीस सितंबर को मौत हो गई थी। स्थानीय पुलिस ने इस मामले को जिस तरह से संभाला, उसे लेकर YogiAdityanath सरकार की जमकर आलोचना हो रही है। पुलिस ने आनन फानन में रात दो बजे युवती का अंतिम संस्कार कर दिया। इस दौरान पीड़िता का परिवार भी नहीं था। इसे लेकर कई सवाल उठ रहे हैं। बैठक के आयोजकों में से एक ने कहा, हमने बैठक के बारे में पुलिस को सूचित कर दिया है। महिला के परिवार के खिलाफ भी प्राथमिकी दर्ज की जानी चाहिए। आरोपियों को निशाना बनाया गया है। इससे पहले शुक्रवार को भी स्वर्ण समाज के लोगों ने महिला के गांव के नज़दीक बैठक की थी। इस दौरान स्वर्ण समाज के लोगों ने मांग की कि इस पूरे मामले की जांच सीबीआई करे और जो निर्दोष लोग हैं उनको छोड़ा जाए। और भी बड़े अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और देखते रहें Sach News नेटवर्क। धन्यवाद।